ठीक है सद्गुरू जी, अब मैं आपको इससे दूर फिल्मों की दुनिया में ले चलती हूँ, जहां से मेरा नाता है, सालों पहले जब फिल्में शुरू हुई थी, और आप जानते हैं, साट के दश्रक में, सत्तर के दश्रक में, सुन्दर कहानिया, अच्छे मूल्य, गीत और संगीत थे, लेकिन जब तक मैं फिल्मों में स्टार बनी, तब हमारे जटके मटके से पिछली पीडियों को धक्का लगा होगा, और उन्होंने कहा होगा कि ये सब क्या है, लेकिन यह तब भी सीमा के भीतर था, किसकी सीमा में? मेरा मतलब है कि समाज के लिए जो मैं तो कहूंगी तब की और फिर आज की फिल्मों का अंदाज, जिस तरह की फिल्मे हम देख रहे हैं, छोटे कपड़े पहनी हुई, और परदे पर ये लिव-इन रिलेशन्शिप और नाइट क्लब संस्कृती हर किसी के देखने के लिए उपलब्ध है, मेरा मतलब है कि य मेरे बच्चे बड़े हो रहे हैं, और अब वे ये सब देख रहे हैं, ये इस तरह के गाने जो वो सुन रहे हैं, गीतों की बोल जिस बारे में आपको पता है, जनम जनम से लेकर एक्सपारी डेट तक वाले गीत, जी हाँ, तो यही, वो यही सब चीजे देख रहे हैं, उन तो मैं बस थोड़ी चिंतित हूँ, कि वे क्या बन कर निकलेंगे, मुझे यकीन है कि आपके माता-पिता भी चिंतित थे, वे, ठीक है, तो क्या मैं, मुझे यकीन है कि जब मैं बड़ा हो रहा था, तो मेरे माता-पिता बहुत ज्यादा चिंतित थे, तो हर माता-पिता को ये चिन्ता होती है, हर पीड़ी को ये चिन्ता होती है, कि अगली पीड़ी हमेशा गलत जा रही है, मैं समझता हूँ कि आप क्या कह रही है, ये अचानक बदलाव, अगर हर पीड़ी उस जगह से एक कदम आगे जाना चाहती है, जहां पिछली पीड़ी ने अपना कदम रखा है बस कुछ अलग करने की खातिर लगबग हर चीज करना या यह स्वाभाविक है कि वो एक महाल में बड़े हुए हैं तो वो इसे एक दूसरे स्तर पर ले जाए हाँ अगले का मतलब हमेशा अगला नहीं होता आप यही कहना चाह रही है हाँ यह जादा उच्छा स्तर नहीं है ठीक है यह बस अगला है तो यह चिंता हमेशा से रही है लेकिन अभी जो बदलाव हो रहा है वो अगला नहीं है यह एक गंभीर असर है क्योंकि पिछले 15 सालों में दुनिया भर में संस्कृतियों और सीमाओं के बीच संचार करने की क्षमता इतनी विशाल और इतनी पूर्व हो गई है कि इस से पहले कोई भी इस तरह के असर का आदी कभी नहीं था ठीक है हमारे युवा लोगों पर इस तरह के असर इस से पहले कभी संभव नहीं थे किसी भी दूसरी पीड़ी ने कभी इतनी सारी दिशाओं से इस तरह के हमले का अनुभव नहीं किया और ये बहुत जटिल और बहुत उलजा हुआ है कोई नहीं जानता कि ये कहा है यहां तक की युवा लोग भी इसमें कई चीजें शामिल है तो ये जानकारी और संचार के अचानक हमले के कारण हुआ है ये हमारे तै करने के लिए नहीं है कि ये अच्छा है या बुरा बात बस इतनी है कि निश्चित रूप से इस तर की जानकारी जब मैं जानकारी कहता हूँ तो जब हम बड़े हो रहे थे मैं मानता हूँ कि ये आपकी पीड़ी के लिए भी सच था हम ने कभी नहीं जाना कि बोरियत क्या है ठीक है ऐसी ऐसी कोई चीज ही नहीं थी हम अपने सामने आने वाली हर चीज को लेकर बस उचसाहित थे लेकिन आज आज आप बारा साल के बच्चों को देखें अगर आप उन्हें बताते हैं क्या आप देखिए कि वे सिर्फ इसलिए उप गए हैं क्योंकि उन्हें पूरे ब्रमहांड के बारे में पता है यह उन्होंने इसे अपने फोन की स्क्रीन पर देखाया यहां की कंप्यूटर स्क्रीन पर भी नहीं फोन स्क्रीन पर उन्होंने पूरे ब्रमहांड को देख लिया है वो हर चीज जानते हैं आप उनसे पूछिए, वो इसे जानते हैं, जानकारी की वज़ा से, जब तक वे 18 के होते हैं, तब तक उनके 5 लव अफैर हो चुके होते हैं, और खत्म भी, पश्चिमी दुनिया में ये वैसा ही है, अब यहां भी वैसा होने लगा है, ठीक है, तो जब तक वे 18 के होते हैं, जो आपको अपने शरीर मन और भावनाओं के साथ देखने की ज़रूरत होती है, ठीक है, जब तक वे 25 के होंगे, अब आगे क्या करें, आगे क्या, आप देखेंगे, मेरी कामना नहीं है, लेकिन ये मैं कह रहा हूँ, जिस तरह से लोगों के दिमाग काम कर रहे हैं, जिस जाने वाली पीडियों के लिए ये कई गुना बढ़ जाएगा, तो आपको अश्चर्य नहीं होना चाहिए, अगले 50 से 100 सालों में, अगर 50 प्रतिशत माना वाबादी, आत्म हत्या करना चुनती है, तो आपको अश्चर्य नहीं होना चाहिए, क्योंकि दिमाग के साथ यही होगा, कोई ताली बजा रहा है, देखिए, ये लोग प्रीय है, नहीं, आपने अभी अभी मर्म कुछ हुआ है, और ये, नहीं मैं कह रहा हूँ, आज, दुनिया में जितने लोग अब लडाईयों, हत्याओं और दुरखटनाओं में मारे जाते हैं, उससे कही ज्यादा लो मैं अपने मन को जानता हूँ, मुझे पता है कि ये कैसे काम करता है, क्या संभाल सकता है, क्या नहीं कर सकता, मैं साफता और पर जानता हूँ कि मानव मन क्या है, यही कारण है कि मुझे लोगों की लिखी किताबों को पढ़ने की या उनकी पूरी बात सुनने की ज़रूरत परती अगर वे एक वाक्ष बोलते हैं तो मैं जान जाता हुँ कि उनका मन क्या है क्योंकि मैं मानव मन की सनरचना को पूरी तरह से जानता हूँ वरनां स्तर की गती यही या इस से ज्यादा रहती है तो अगले कुछ सालों में संभव है कि ये निश्चित रूप से खुद को खत्म करने की इच्छा की और ले जाएगी क्योंकि जीने के लिए कुछ भी नहीं होगा किसी भी चीज को लेकर खुशी और उत्साह बाकी नहीं रहेगा आप पीछे मुड़कर खुद के जीवन को देखिए आप में से जो 50 साल से अधिक के उम्र के हैं बस पीछे मुड़कर अपने जीवन में देखिए जब आप 12-15 वर्ष के थे क्या तब आपके पास किसी चीज से उबने की कोई गुणजाईश थी आप बस हर छोटी चीज को लेकर उत्साहित रहते थे हैं ना आज आप देखेंगे कि ये लगभग एक सामान ये बात है कि 12-15 साल के बच्चे बोर हो रहे हैं केवल एक चीज है बिल्कुल सही हाँ वे सभी आईपाड आईफोन पर हैं वे गैजट्स में लगे रहते हैं चूकि हम प्रेम और जीवन के बारे में बात कर रहे हैं इस सब का कोई मतलब नहीं रहेगा क्योंकि आपका एक लव अफैर था जब आप 18 साल के थे आपको लगा कि यह आपका जीवन है और आप उसकी खातिर मरने के लिए तयार थे आप उसके लिए चाहे मरे या नहीं पर कम से कम उस समय आपने सोचा कि आप उसके लिए मर जाएंगे ठीक है आज फेस्बुक पे उनके 22 लव अफैर एक साथ चल रहे हैं इसका कोई मतलब नहीं है मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि उनके ये अफैर होने चाहिए या नहीं होने चाहिए मैं बस ये कह रहा हूँ कि इससे दिमाग पर एक निश्चित बोज आएगा और अचानक एक इनसान ये सोचेगा कि मैं यहां क्यूं हूँ आप शेक्स्पियर के उस बड़े सवाल को तो जानते हैं न, होना या नहीं होना ये सबसे बुधमानी का सवाल नहीं है दुर्भागे से लोग ऐसा सोचते हैं ऐसा सिर्फ इसलिए है क्योंकि जीवन ने आपको स्पर्ष नहीं किया है आप जीवन का एक अंश नहीं है आप बस एक मनोवैग्यानिक मामला है आप विचारों और भावनाओं से भरे हुए है आपने जीवन को बिलकुल भी नहीं छुआ है आपको लगता है कि आपके विचार और भावनाएं जीवन है नहीं आपके विचार और भावनाएं वो नाटक हैं जो आप अपने मन में पैदा कर रहे हैं यह आपका सिनमा है आपको इसे कही न कहीं पर खत्म करने के काविल होना चाहिए अगर आप नहीं जानते कि इसका the end कैसे करें तब यह एक अंतहीन सिनमा सावित होगा आप पागल हो जाएंगे जीवन यहां घटित हो रहा है, जीवन वो नहीं है, आपका काम जीवन नहीं है, आपका परिवार जीवन नहीं है, आपका कर्यार जीवन नहीं है, आपका सिनमा जीवन नहीं है, आपका विचार जीवन नहीं है, आपकी भावना जीवन नहीं है जीवन यहां गटित हो रहा है बाकि सब कुछ जीवन का साज और सामान है अब जीवन के ताम जाम जीवन से भी बड़े बन चुके हैं जीवन से आप पूरी तरह से चूग गए हैं अगर आप अपने भीतर जीवन को स्परश करते हैं तो ये उर्जा का एक विस्फोट है जब आपके साथ ऐसी चीज कभी नहीं होती क्योंकि आपको अपने फोन की स्क्रीन पर पूरे ब्रमान की जानकारी है तो आपको जीवन कभी स्पर्ष नहीं करेगा क्योंकि बहुत अधिक जानकारी बहुत ज़्यादा विचार यहां तक की भावनाई भी सूख जा रही है बहुत सारे विचार चल रहे हैं